आज मैं धनू लगन के जातकों के लिए आपको संग्यान देता हूँ धनू लगन ये गुरू का लगन होता है इस लगन का स्वामी गुरू होता है ये खुद को भेतर समझने वाले होते हैं धहरेवान होते हैं समर्पित होते हैं आध्यात्मिक मिलंसार होते हैं, अगर इनका गुरु नीच का अगर मकराशी में हो तो वो अपनी बात दूसरे पर थोपने लग जाते हैं, ये अध्याश्त बहुत अच्छे सज्जन परिवारों में पैदा होते हैं, धनु रशी आप सुनो लगन, तो आप मान लो कि ये किसी श्रीमान परिवार की संतान है, आपके पिता और दादा अनुशासन प्रेय, जज, पिंस्पल, बड़े ओदे के इनसान होते हैं, पैसे के मामले में आप सहियमित और समझदार होते हैं, फर्ज निबाते हैं, आपका व्यावार छोटे भाई बैनों से सहियमित रहता है, आप परिवार की संपती को इंग्या करते हैं, आप बड़े अच्छे वक्ता तर्ख वितर्ख निपन बहस करके समाज में सामने अपनी बात रख कर सिद्ध करने वाले होते हैं, यह बहुत बड़ी बात है, आपके छोटे भाई और दोस्ट शनी के जातक होते हैं, थोड़ी आपके माता पता घर परिवार पाठ पूजा ज्यान करने वाले धार्मिक होते हैं, आपकी संतान मंगल की पैदा होती है, सैनापतियों की तरह, जनून वाली होगी आपकी संतान, टेक्निकल शिक्षा में, खेल कूद में भाग लेने वाले होंगे, आपके आपकी दुश्मन में कम होंगे, पैदा होंगे तो खुद पर खुद निपड़ जाएंगे, करकर खोटे काम, यह आपके लिए बहुत प्लस पाइंट है, आपके दुश्मन वैसे होते कम हैं, पर आपसे इश्या करने वाले जरूर मिल जाएंगे, आप जहां काम करते हैं, वहां भी आपसे इ बहुत परिशान होते हैं, तो शास्त्रों ने काया कि आप काम की आप अधापी मत करो, आप श्रेष्ट इंसान हो, आपके जो भी करम है ना उनके श्रेष्ट फल आपका इंतिजार करते हैं, धनो लगनवालों यह आपको हर यूग के रिषी ने, महरिषी ने काया है, माना ब्रण्मा जी से लेके वेद व्यास तक वेद व्यास से किशन्रा गानी तक सब मानते हैं तो यह आपको एक बाद सुनो आपको शुगर से सावधान देना चाहिए सलाह मैं आपको दे रहा हूँ आपका पती पढ़ा लिखा होगा पर जिस भी काम पर आप शीरिस होंगे वहाँ आपका पती विपक्ष में खड़ा हूआ मिलेगा माना जीवन साथी की सोच आप से थोड़ी डिफरेंट होगी धनू लगनवालों को रिष्टे सस्राल से कम बती रहेंगे माना सस्राल में आपको यश नहीं मिलेगा सीधी सी बात है सस्राल पक्ष से on the contrary you will have troubles hurdles in your progress steps यह है आपके पिता और आपके खैलात 100% मिलेंगे धनू लगन है न वो अपने पिता का अत्मज होता है हम लोग जब धनू लगन का जातक पैदा होता है न तो अकेले में उस जातक के कान में कह देते हैं कि भाई यह आपका भक्त पैदा हुआ है क्या है यह हम पूरे परिवार के सामने नहीं बोलते हैं उनको अकेले में बोल देते हैं, यह आपका परमभक्त है, जिन्दगी पर चलेगा, बात मानेगा, सुनेगा, साथ चलेगा और निभाएगा, ठीक है, आपको अपने पिता की सेट की भी बात पर समर्थन होता है, माना आपके पिता कहें ना, कुछ में कुछ जाओ आप कुछ होगे, ब्रनु मलगन वाले, माना ऐसा होता है, माना पिता के भक्त हो आप, आपके अंदर एक अदबुद धार्मक शक्ति होगी, और सब को ये अपनी ब्लेज दिखा जाएगी, जब ये आप कुरोध होगे, या जब अपनी बात कोगे ना, सामने वाला मिंटों में आपके शेक हो जाएगा, उसके सब इरादे ना, भस्त हो जाएगी, ये आपके गुर्ण में है, यू कैन बी अ ग्रेट स्पिकर, कंसल्टन्ट, अकाउंटन्ट, बहुत बड़े अकाउंटन्ट, चार्टर्ड अकाउंटन्ट बन सकते हैं, आपकी कारे पढ़ना ली ऐसी होती है कि तीम वर्क के साथ चलेंगे, आप ग्रूब के साथ अपना काम करते हैं, अकेले नहीं जलते हैं, भै आदे उदर, आदे उदर, वाकी मेरे पीछे, नहीं, साथ, साथ चलेंगे, और हाईएस्ट अच्ची मेंट लेंगे, आप जिस भी आफिस में होंगे, आपकी ये होगी, साथ मिलकल कारे सफल होंगे, स्मार्ड नेट्वर्कर हो सकते हैं, आपकी आद्यात्मिक और धार्मिक सोच छिपी हुई, विसी शीर्ट होती है, आप दिखते हैं आधियात्मिक लेकिरें, बहुत अती आद्यात्मिक होते हो है, क strangers स 술 जोंगे, आपकी दारे, आपकी धार्मि आप करते रहेंगे, अपनी सारी धार में किरियां पूरी करते रहेंगे, लेकिन किसी को मुझ से नहीं बोलेंगे, यू विल माना मैं और मेरा इश्वर, नो आर्बिटेशन, बहुत, ये उच्छ लगन है, गुरु जी का, गुरु का, आप जोतिष पूरी समझ सकते हो, अगर आप जोतिशी बनना चाहते हो, द्धनौ लगन वालों, आप आराम से बैठके, इसमें बैठो, आप जोतिशी बन जाओगे, द्धनौ लगन वालों को मैं ये कहता हूँ, ये गुण आप में विद्यमान है, सिर्फ आपको इसमें काम करना है, ये मना ज्यादा तर 40 पृतिशत जो, प्रभध्य जोतिश होते हैं, जिनकी औहरा में भी कुछ तेज होता है, वो सब गुरु के जातक होते हैं, द्धनौ लगन लियता ही है, आशा है आपको धनौ लगन के साथ पूरा 100% पढ़िके होगा, जिनका धनौ लगन वाला हैं, आप मुझे कमेंट करें, और सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों को ये भेजें, जो भी इस राजी के हैं, गड़ ब्लेस यू.